सब्सक्राइब करें न्यूज 89 चैनल को और बेल आइकन दबाना ना पुलें सबसे तेज सबसे पहले खबरे देखने के लिए धन्यवाद सारे इलाके के लिए ये गर्व वाली बात है कि सकालर पॉबलिक स्कूल इलाके का पहला स्कूल बन गया है जहां सकालर पॉबलिक स्कूल में पढ़ने वाले 18 विद्यारतियों को SIEC राजपुरा की मदद से 10 वर्षों का अमेरिका का वीजा प्रापत हुआ है स्कालर प्टलिक स्कूल के इन 18 विद्यारतियों को 11 दिनों के लिए के लिए एजुकेशन यातरा के लिए स्पेस सेंटर नासा लाइज स्कैश शिप राकेट वह और बहुत कुछ देखने वह शिक्षा प्रापत करने का मौका मिलेगा बच्चों को Space Center NASA अमेरिका में विग्यानिकों से मिलने वा बहुत एहन जानकारियां प्रापत करने का मौका प्रापत होगा जब News 89 की Team Scholar Public School पहुची तो अमेरिका का वीजा प्रापत करने वाले विध्यारतियों में स्पेस सेंटर नासा जाने के लिए बहुत ही उससाहा देखने को मिला यह विद्यारती अमेरिका में अनेक स्थानों जैसे न्यू यू यॉक नासा वाशिंटन डीसी वा और्लांडो आदी स्थानों पर जाएंगे वा कई प्रकार की जानकरियां प्रापत करेंगे जो बाद मे स्कूल के अन्य बच्चों के लिए काफी मददगार साबित होंगी इस स्यात्रा के दुरान बच्चों को नासा द्वारा संचालित अपॉलो चंद्रमा अभ्यान काई लैब अंत्रिक्स शेटल देखने का मौका प्रापत होगा स्कालर पब्लिक स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों के माता पिता स्कूल के डिरेक्टर शिरी तरसेम जोशी वा स्कूल की प्रिंसिपल शिरीमति सुदेश जोशी जी स्कूल के बच्चों को अमेरिका का दस साल का वीज़ा प्रापत होने पर काफी खुश दिखाई दिये जिन बच्चों को अमेरिका के वीजे प्रापत हुए हैं उन बच्चों के लिए अन्ने देशों में जाने के रास्ते खुल गए हैं बच्चों ने इस सफलता का सारा श्रे स्कूल की मनेजमेंट वाप SIEC राजपुरा को दिया स्कूल के डिरेक्टर शिरी तरसेम जोशी जी ने SIEC का धन्यवाद किया जिनकी मदद से बच्चों को शिक्षा प्रापत करने के लिए अमेरिका जाने का मोका प्रापत हुआ है जानके बड़ी खुशी होएगी शेहर बाशी नो के राजपुरा पहला स्कूल जी दे बच्चे यह ते पंदरा बच्चे यह वीजे अमरीका लगे हैं और दस साल वास्ते लगे हैं यह बड़ी मान दी राजपुरा लाकर बड़े मान दी का लागा My name is Amnip Kaur I am from Scholarz Public School Our school has applied for the NASA tour and I have also applied for the visa and I have got that visa and I am very happy for that because it has opened an opportunity for us to study in the American institution and also to apply for other countries' visas also I am from Scholarz Public School My name is Zharj Kaur Shig We are going to NASA tour USA We have got 10 years visa for USA it is a big opportunity for us to study in American colleges institutes we have got chance to visit NASA and see rockets in real and space shuttles but we are tourists for seven days four days for travel traveling and we have we have to visit many destinations like Disneyland and Universal Studios Kennedy Space Center NASA I am feeling very happy it is a moment of pride and we have a school has provided a opportunity to visit NASA and and Hospitality is here for us we are flying forever we have nearly half of the to go through the study in the world and we think very much that each other is the opportunity to be with us and we have to be honest at home you know how about you इस मौके पर SIEC राजपुरा के डिरेक्टर शरी तारेज जोशी जी ने भी बच्चों को दस वर्षों का वीजा मिलने पर खुशी जताई और उन्होंने बच्चों के माता-पिता को बदाई देते हुए इस यात्रा की पूरी जानकारी न्यूज 89 से सांजा करते हुए बताया सब्सक्राइब करते हुए जो आप देना हो दा पर खुशन करते हुए जो आप देना हो दा बच्चे बहुत कॉंफिडेंटली उन्हाने जवाब दिता होते अमेरिकन बैसी ते बहुत अच्छा एक्स्पीरियेंस हो रहा है साल दे वीजे लगगी है की तो लगदा भी है जदे बच्चे पढ़के स्कूल तो जानगे ए वीजा इना दे कदी अगे भी फूचरीज भी अगे पढ़ना हैगा ते अना नो बहुत बेनेफिट मिलेगा उत्ते अगे एजुकेशन करना राजपुरा से कैमरामन ललित कुमार के साथ मीडिया परसंद संदीब चौधरी न्यूजटी नाइट सब्सक्राइब करें न्यूजटी नैन चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें सबसे तेज सबसे पहले खबरे देखने के लिए धन्यवाद